Hello dear student, welcome back to my channel parenting and education. आज के वीडियो में हम Kendriya Vidyalaya admission class 11 की क्या प्रोसीजर होती है इसके बारे में हम डिटेल जानकारी लेंगे। बहुत से स्टूडेंट की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैडम मुझे इतने परसेंट मिले हैं, मुझे इतने मार्क्स मिले हैं, तो क्या मुझे kv में एडमिशन मिलेगी या नहीं। तो मैं सोचा क्यों ना इस टॉपिक पर हम डिटेल वीडियो बना जाए ताकि सारे स्टूडेंट को इन्फॉर्मेशन डिटेल जानकारी मिले कि kv की एडमिशन प्रोसेस क्या रहती है। So without spending much time let's start the video. तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि kendriya vidyalaya का जो क्लास 11 है उसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब निकलता है। तो जब सी बी एस ई टेंथ का बोर्ड रिजल्ट आउट होता है तो इस साल ट्वेल्थ मई को आउट हुआ है, उससे 10 दिन बाद ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू होती है। और इनके लिए भी कोटा होता है कि सबसे पहले तो ये kv स्टूडेंट, स्टूडेंट, अ, सबसे पहले तो ये kv स्टूडेंट के लिए ही उनकी एडमिशन होती है। मीन्स पहले वो सीट फिल करते हैं, उसके बाद अगर रिमेनिंग सीट रहे तो वो नॉन kv स्टूडेंट के लिए, अ, ओपन कर देते हैं। पहले उनकी प्रायोरिटी रहती है, अगर उनके सीट कुछ वैकेंट बचे तो ही बाकी नॉन kv स्टूडेंट को एडमिशन मिलती है। इसके बाद, इसके बाद जो रिजल्ट, अ, लिस्ट लगती है वो 20 डेज ऑफ रिजल्ट, मीन्स अगर ट-, अभी 12 तारीख को रिजल्ट आया है तो इसका जो, अ, डिस्प्ले होगा वो मई के लास्ट वीक में होगा कि आपका नाम आया है कि नहीं। उसके बाद kv के स्टूडेंट, जो नॉन kv स्टूडेंट है वो अप्लाई करेंगे। तो अभी जो ये डेट है बारह के, तेरह से लेके, तो पहले ये kv स्टूडेंट के लिए है, उसके बाद मीन्स मई के लास्ट वीक में जो नॉन kv स्टूडेंट है वो अप्लाई करेंगे। और नॉन kv वालों के लिए जो लिस्ट है वो अप्रैल के, अ, जून के फर्स्ट वीक में आ जाएगी। तो आपको एक तो स्कूल में आप जाके इंक्वायरी कर सकते हो ऑफलाइन, या फिर आप ऑनलाइन उनकी साइट पे चेक कर सकते हो। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है कि प्रोसीजर क्या होती है, फॉर्म कैसे भरना है, कितनी सीटें होती है, क्या फीस स्ट्रक्चर होती है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप वो वीडियो भी ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आज का मेरा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लगा है। अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जितना हो सके हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं ऐसे नए अपडेट वीडियो के साथ। Bye, take care.